तो मुझे बेसिकली यह लगता है कि इनसान कुछ भी करता है चाहे वो पैसे कमाता है चाहे वो बहुत जारा मेहनत करता है चाहे वो कुछ ऐसा भी कर रहा है जिसके पीछे दूसरों को लगे कि इसका कुछ बैनिफिट नहीं है पर अल्टिमेटली वो सोच अपनी खुशी के अगर वो कोई दान पुन भी कर रहा है दूसरों की सेवा भी कर रहा है तो उसके पीछे भी उसका एक रीजन है कि उसे सायद साटिस्फेक्शन नहीं मिल रही है किसी चीज से और उसे अपने आपको बैटर फील कराना है और उसे उस चीज से अच्छा लग जाए अगर वो ऑमद भी कर रहें देंग ऑन ले मिल भी गई जह इस खोशी की आब बात कर रहा है और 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 मतनी में जाता हूंahan यह नए पर अगर डीप लेवबल पर जाकर देखें वो उससे भी कुछ बड़ाा तो कहीं ना कहीं छुपा होता है वो benefit होता है बिलकुल होता है इसी को hedonism बोलते हैं एक term होता है English में hedonism को दिखर अचार यह किसी भी इंसान आचार बहु हो अचार मेरे फ़गवान ने करने को क्यों चुपा जायगा वह अंदर ये अंदर समझ जाएगा कि भाई यह तो पकड़ लिया इसने लूप में घुमाके इसने मेरे पकड़ लिया इसने और अची तुम अल्टिमेटली एक ही एक ही गोल की तरफ भाग रहे हो अपने सुख की तरफ अपनी सुख अब लोग बोलते हैं कि मरने के बाद आफ़ लाइफ जिन रिलिजिंस मैं फूर इबराहम के रिलिजिंस मैं आफ़ लाइफ के के जोगे psychology साइकिकी तुमारी इंसान वाली होगी सोच तुमारी इंसान वाली है क्योंकि benefit वाँ पर इंसान वाली है तो तुम वहाँ पर एक वक्त पर बोल जाओगे और तुम सवाल उठाओगे कब तक चले गई है और और इससे बहतर क्या हो सकता है, मैं एक paradox हमेशा बनाने की कोशिश करता हूँ, कि अगर मैं कल को जिस भी धरम के आप बंदे हैं, आपके भगवान को आपके सामने लाके खड़ा कर दूँ, क्या करोगे आप, अगर वो सामने आ गए, तो आप पहले तो बहुत आश्चरे चिकत होगे, आपके मेसफर हों थृमने स्सेटराह भगवान ये, ये है, वो है, पूझने लगए, रोस मेसघ ख्याने लगए, क्या क्या कर लगए। तो घृमने हैं क। बहूंत मेलने है को कर आथ इससे भी तो बेढ़र रो सकता है, तो तुम उस भगवान को छोड़ो के बोलो के Sightheart अश्क्रीड हो सकता है, इसको भी बनाने वाला को हो सकता है, यह समझ रहे हैं? जो इसन साहिथ की है, जो इसनसा भेव बनाता है, इस तरह से वह इस तरह से है, कि वह एक चीज से सैटिसफाई ली होता है, अगर आप एक थौड एक्सपेरिमेंट भी करके देखो, आज कल तो खेर अगर हम पीछे चल के देखें, जब कुछ भी नहीं था, जब बिजली नहीं थी है, पंक्खे नहीं थे, कुछ भी नहीं था, तब भी लोग रहते थे, पर एक चीज को लेकर इनसान को लगता है कि इससे बेटर हो सकता है, तो अगर ऐसा एक थौट एक्सपेरिमेंट भी हम करने, कि इनसान को सब कुछ मिल गया, सब कुछ मिल गया उसे, तब भी वो सैटिसफाई नहीं होगा, यही बात है, यह चीज मैने, तो अगर यह जो यह जो तो वो चीजें ऐसा लगता है कि सही नहीं है अगर हम इस चीज को मान के चलें, इस स्वार गया इसा होगा, मैं कोट यूज करता हूँ, फ़नी कोट है, पैरेडॉक्स से बरावा, वांटिंग, हैविंग नो डिजायर इस आलसो डिजायर, यह वांटिंग नो डिजायर इस कोई डिजायर नीचाहिए, मैं लालच और डिजायर से दूर रहना चाहता हूँ, वो भी डिजायर है कि तुम वैसा बनना चाहते हो, ठीक है, तो हर चीज में पेराडॉक्स है, और यह चीज से बड़े स्केल पे नीचे लिए धरम से हटके थोड़ा नीचे आते हैं, मैं ज